नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे YouTube channel Dutta reading point में। आज हम डिस्कस करेंगे IBPS PO mains की cut off, जो कि आपका एग्ज़ाम आज चार फरवरी को था, जो हो गया है कि कितनी cut off जा सकती है आपकी मेंस की, कितने नंबर पे आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कि कितनी cut off रह सकती है IBPS mains exam की, जो आपका सब चार फरवरी 2021 को हो चुका है। चलिए शुरू करते हैं, केवल दो मिनट में आप देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर जनरल कैटेगरी की। जनरल कैटेगरी में अगर आपके नंबर 78 से 80 के बीच बैठ रहे हैं तो आप अपने आप को इधर सेफ समझ सकते हैं। ये एक अनुमानित cut off है, इतनी cut off आपकी रह सकती है। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच नंबर प्लस या दो नंबर माइनस हो सकते हैं, इसी के आसपास cut off रह सकती है। वहीं अगर हम ओबीसी की बात करते हैं तो ओबीसी में 71 से 74 अगर आपके मार्क्स हैं तो आप भी अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। वहीं अगर ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं, ज़्यादा अंतर नहीं पाया जाता है ईडब्ल्यूएस में और ओबीसी में, तो यहाँ पर भी लगभग 71 से 73 के बीच में ये cut off रहने की संभावना है। एससी कैटेगरी की हम बात करते हैं तो एससी कैटेगरी में 63 से लेकर के 65 तक अगर आपके अंक हैं तो आप अपने आप को भी सेफ समझ सकते हैं। वहीं एसटी कैटेगरी बात करते हैं तो एसटी में 60 से लेकर के 62 तक cut off रहने की संभावना है, यानी कि यह एक अनुमानित cut off है। अगर आपके नंबर इसके आसपास हैं तो आप अपने आप को बिल्कुल सेफ समझ सकते हैं। हालांकि इसमें थोड़ा सा ऊपर नीचे प्लस फाइव या माइनस टू के आसपास हो सकता है, इससे ज़्यादा cut off रहने की संभावना नहीं है अगर हम लास्ट cut off को देखते हैं इसके अकॉर्डिंग तो। तो इतनी cut off रह सकती है अगर आपके इनमें से जिस आप कैटेगरी में है, जितने आपके नंबर इनमें से हैं, तो आप अपने आप के यहाँ बिल्कुल श्योर समझ सकते हैं कि आपका आराम से हो जाएगा IBPS mains cut off. अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको और भी videos मिल सकें, और आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।